हाई अब्रिवान आप सो का फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है सो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं आप लोग का एक बहुत बड़े डाउट को किलियर करने वाला हूँ दोस्तों आप लोग की दिमाग में एक डाउट ये भी रहता है काफी सारी जैसे की सब्सक्राइबर मेरे से जब मिलते भी है तो भी वो लोग ये सवाल करते हैं कि मनोज भाई या फिर मनोज सर हम लोग बहुत अच्छा वीडियो बनाते हैं फिर भी वीउज नहीं आता मतलब आप लोगों का कहना है कि आप लोग अच्छा वीडियो बनाते हो आप लोग का वीडियो का quality अच्छा है आपका content भी अच्छा है फिर भी views नहीं आता तो इसमें हम क्या कर सकते हैं जैसे एक-दो साल तक काम कर लिया, अब तो आप अच्छे तेरे किसी बोलते भी हो, आपका थमनेली भी अच्छा बनता है, आप वीडियो भी अच्छा बना रहे हो, आपका topic भी अच्छा है, फीर भी आपका views नहीं आ रहा है, तो अब भाई क्या करना है, तो इसी इतने बड बात करते हैं कि आप अच्छा वीडियो बनाते हो या नहीं बनाते हो सबसे पहली बात जैसे क्या होता है दोस्तों कोई कोई चीज क्या होता है कि हमें अपने में खुद बहुत ज्यादा पसंद आता है बट दूसरों को पसंद आये इसका कोई गैरेंटी नहीं यह यह जैसे क है कि किसको भी अच्छा नहीं लगे या फिर ऐसा भी होव सकता है कि बहुत कोई को अच्छा लगाई तो नहीं है तो किसी अपने दोस्त से अपने रिलिलेटिव से या फिर किसी को दिखा करके आप लेना होगा कि देखो तो मेरा वीडियो अच्छा है या नहीं है आप यहां पर मैं बोल दू कि जूठी तारीफ बोलके एक वर्ड है यह जूठी तारीफ में दुनिया बहुत ज्यादा चलती है ठीक है काफी सारे लोग होते हैं जो आपका जूठा तारीफ करता है और यह ची चीज बताए तो ही आपको यहां पर पता चलेगा का आपका कॉंटेंट अच्छा है या नहीं है आप दोस्तों माल लेते हैं एक पल के लिए कहां रियल में आपका कॉंटेंट अच्छा है आप वीडियो भी अच्छा है फिर भी व्यूज नहीं आ रहा तो इस चीज में क्य हुए है जो महेंगे महेंगे क्यमेंट से लाइक जो यह मेरा कैमरा है यह 1,10,000 का कैमरा है इसमें 70,000 का सिर्फ लेंस लगा हुआ है 1,80,000 का मतलब टोटल सेट अप 30,000 का माइक यहां पर लगा हुआ जिससे आप यह ओडियो सुन रहे हो 5,000 का सिर्फ ट्राइपोड लगा हुआ है और 2,30,000 का बोड लगा हुआ है और काफी सारा लाइट लगा हुआ है तब आपको इस तरह का क्वालिटी मिल रहा है तो वीडियो देखने में और सुनने में अच्छा लग रहा है लेकिन दोस्तों मैंने जब यह चैनल स्टार्ट किया था उस तायम मेरे पास कुछ भी नहीं था ना प्राइपोड था ना माइक था ना लाइट था ना क्यमरा था ना बोड था कुछ भी नहीं था पता है क्या है only एक स्मार्ट फोन था only फोन माइक भी नहीं था ट्राइपॉड भी नहीं था फोन था तो उस टाइम मेरे वीडियो का क्वालिटी कैसा आता था बहुत ही बेकार क्वालिटी आता था थोड़ा सा मैं यहां पर चलूंगा old वीडियोज भी ठ है यहां पर हम लुग देखते हैं कि थोड़ा सा कि उस टाइम के मेरे वीडियो का क्वालिटी कैसा हुआ करता था और मैं कैसा दिखता था ठीक ए थोड़ासा मैं भी आपने आपको एक light लगा हुआ है only एक जो हमारे रूम पर बल्ब लगा हुआ था LED वहीं लगा हुआ है कैमरा मेरा जो है यह फोन है Redmi का Note 4 और माइक नहीं है जो audio आ रहा है वो phone के ही माइक से audio आ रहा है फिर भी दोस्तों इस वीडियो पर views कितना है आज के date पर 2.7 के तो likes दिख रहा है views अभी यहां पर नहीं दिख रहा है पता नहीं कभी-कभी YouTube भी पागल हो जाता है जबकि views यहां पर दिखना चाहिए खर कोई नहीं यहां पर दिख रहा है ठीक है ठीक है बहुत अच्छा है फिर भी आपको views नहीं अर्थ इसका reason क्या है दोस्तों YouTube पे होता है एक चीज SEO ठीक है Search Engine Optimization अब यह SEO के बारे में 100% knowledge आपको YouTube पे कोई भी नहीं दे सकता कोई YouTuber नहीं दे सकता और कोई जानता भी नहीं है जिसको 100% SEO को बारे में पता चल जागा नो वो अपने हर एक वीडियो को million of views लिका जाएगा हर एक वीडियो को बारे में किसी को भी नहीं पता SEO के बारे में थोड़ा बहुत हमें knowledge है SEO होता कैसे है कि title में जो आपके words होता है उसको आपको description पे भी लगाना होता है tags में भी वो words होना चाहिए तो आपका perfect SEO बनता है जैसे कि मैंने यहां पर में वीडियो बनाऊंगा कि 1000 subscribers कैसी complete करे how to get 1000 subscribers तो description में भी 1000 subscribers वाला at least word होना चाहिए और tags में भी आपका 1000 subscribers होना चाहिए इस तरह घुमा फिरा करके हमें लगाना पड़ता है tags तो यह हो गया एक perfect SEO सिर्फ इतना knowledge है मतलब यह एक idea है कि इस तरह से SEO किया जाता है लेकिन guarantee नहीं कि हाँ इस तरह का लगा देने से मेरा video ranking होने लगेगा video suggestion में जाने लगेगा suggested में जाने लगेगा कोई guarantee नहीं जो आज YouTube पे 10 साल से भी जादा time पे भी अगर काम कर रहा ना तो वह भी इसके बारे में नहीं बता सकता के SEO कैसी होता है ठीक है एक दो चीज और यहां पर doubt clear करते हैं कभी कभी देखना कि एक दो वीडियो काफी ज्यादा चलता है ठीक है जैसे कि मेरे व्लॉग वाले चैनल पर आप चले जाना जैसे कि मैंने काचा बादाव अंकल के साथ मैंने वीडियो बनाए था तो उस वीडियो पर चार मिल असके बाद 5.000.000 नहीं हो रहा है चार मिलियो के बाद कभी यहां पर देखे 8,000 बढ़ रहा है कभी यहां पर 2000 बढ़ रहा है तो यह यूटो बाद ये क्यों नहीं आगे बढ़ा उसी स्पीड में 5,6,10,000,000 हो जाना चाहिए था आखिर क्यों नहीं हुआ तो इसके बारे में कोई भी यूटूबर नहीं बता सकता मैं भी नहीं बता सकता कोई यूटूबर भी नहीं बता सकता ये सब कुछ पंगए यूटूब का बढ़ नहीं रहा है बढ़ रहा है बट एकदम ना के बराबर बुल सकता तो ऐसा क्यों हुआ कोई नहीं बता सकता उसी तरह से दोस्तों यूटूबर यहां पर होता है ऐसी ओ जिसके बारे में कोई नहीं जानता अगर कोई जान जाए तो वहर एक वीडियो का अपना अब लगे यहां नहीं लगेगा इसका गेरेंटी तो कहीं पर नहीं है ठीक हो सकता है कभी ही हां लग गया पुरा दूर में कभी त आपका एकदम राउंड से एक बाहरी लग गिया माल यह तो फिर आप जैसे क्या होगा कि यह एक्स्पिरियंस पर आपको बीच मा लगा सकत करते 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 कभी आप राउंड पे मारोगा एक दम दूर पे ऐसे मारते जागो मारते एक दिन तो ऐसा जरूर आएगा कहीं यहां पर बीच पर लग जाएगा जाकर तो यहां पर यह सब चीज बताने का एक्जांपल मैंने ऐसा दिया आप लोगों अभी तक समझ क्या आप जितने ज़्यादा वीडियो बनाओगे एडिट करोगे अपलोड करोगे टेक्स लगाओगे थमने लगाओगे आपको वह चीज समझ लेना कि आप महां पर एक्सप्रियंस कर रहें तीर मारने का कभी ना कभी तो भाई बीच में जरूर लगेगा और जिस दिर बीच मे यहां बता दूं कि आप में अगा मतलब कितना वीडियो बनाते रहेंगे तो कभी वीडियो वाईरल होगा अब यह वाला यहाँ पाचीज आ जादा तो अब मैं बता दूं कि आप में अगर आपका वीडियो नहीं चल रहा व्यूज नहीं आ रहा तो आपके content में कुछ ना कुछ तो कमी जरूर है जो आपको accept करना पड़ेगा आपको समझना खुद से ही पड़ेगा का आप में आखिर क्या कमी है जैसे अगर इसके लिए में एक इक्जामपल देना चाहूंगा आप लोग बीवी की वाइन्स को जानते होंगे ठीक है जिनका की काफी बड़ा YouTube चैनल है थोड़ा सो उनका चैनल ही खोल लेते हैं या पर तो बीवी की वाइन्स हमने खोल लिया ठीक है इनका कड़ों लोग इनको सब्सक्राइब करके रखा हूं और कितने लोग तो देखते होंगे विदावर सब्सक्राइब किये तो इनका वीडियो आपको भी अच्छा लगता होगा तो आप बताओ कि कभी आपने YouTube पे ऐसा कोई चैनल देखा है जो कि वीवी की वाइन्स जैसा वी टेलेंट तो है कुछ ना कुछ तो खास बात है तो ही आज इनका विडियो इतना चला अलोग इनको पसंद किया अगर इनके जैसा कोई वीडियो बनाता या फिर इनसे अच्छा विडियो बनाता दो वह आपके नजर के सामने आज जरूर होता हो सकता इनसे भी बड़ा किरे और जो और बहुत सारे यूटूबर से जो यूटूब रिलेटेड वीडियो बनाते हैं लेकिन तीन मिलियन के करीब आस पास में अभी कोई ऐसा यूटूब चैनल नहीं है जो यूटूब टिफ्स देता हो तो मेरे भी है अब यहां पर मुझे पता चलता है मैं मुझे लगता कि मेरे में डो खास बात है पहला खास बात दोस्तों कि मैंने आप लोग को पहली भी बोला थाज कि मैंने जब यूटूब पर आया था थो मैं स्टार्टिंग से हिंदी लेंग में को काफी मैंने ध्यान दिया है। मैं हिंदी से बात भे बोलता हूं हर एक चीज, और टाइटल में भी लगाता हgre हों, और टाइटल में कुछ इस परकार का लगाता रहता है। टाइटल कुछ ऐसा रहता है कि मतलब आपके अंदर में वो क्रिशिटी जगा देता है उसको खुलने का आखिर आज के विडियो में क्या ही बताया है यह एक चीज है और दूसरा खास बात यह है कि मेरा बोलने का तरीका यह मुझे ऐसा लगता है कि आप ही लोग कमेंट करते ह काफी ज़्यादा सिंपल में राता है कि एक छोटा बच्चा भी देखे तो उसको भी समझ में आ जाएगा कोई एक एजड़ आदमी पे देखे तो उनको भी समझ में आ जाएगा ठीक है काफी अच्छे तरीके से मैं समझाने के कोशिस करता हूं तो यह दो खास बाते जिस सब्सक्राइबर लेकिन अगर ऐसा आपको यूटूब पर आज तक कोई और दिखा जो मेरे जैसा वीडियो बनाता होगा या फिर मेरे से भी अच्छा बोलता हो तो अगर ऐसा होता तो आज वो मुझे भी बीट करके आगे निकल गया होता और आज मेरे सामने मतलब उनका च कीजिए दोस्तों आप में कुछ ना कुछ आपके कॉंटेंट में कमी है ट्राइ करो उसको फाइंड करने की और एकसेप्ट करने की जूटी तारिफ से तो बचना लोग काफी जादा जूटा तारिफ करते हैं और खुद से भी एकसेप्ट करना कि आपका कहां गलती है आप स छूटैकोल कは जूटा जूआखा गयर है तो मैं क्या चीज ने तुमने में तो अच्छा लगने जनीह होगा फिडबग आपको आपको कैसा मिल रहा है तो मैं मूँ पे बोल देता हूं कि देखिए आप टाइम वेस्ट कर रहे हो आपका स्वांग अच्छा नहीं है फिर आप गाते अच्छा से नहीं हो आप सिंगर नहीं बन सकता कोई दूसरा चीज ट्राइक कर लो उनको भले बुरा लगे लेकिन में मूँ पे जबाब देता हूं मूँ पे बोल देता हूं तो यह खास बात होना भी चाहिए आप लोग भी ऐसा करो किसी को जूठा तारिफ मत करो क्योंकि वेचारा क्यों उस चीज में टाइम वेस्ट करें अब फंसा हो रहे है तो चले आए ओप आज की वीडियो से काफी कुछ आप लोगों सीखने क मिला है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें चले आज के लिए तना ही तब तक लिए जैहिन वन्यमात्रम